नमस्ते दोस्तों तो एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज हूँ मैं नॉर्थ कैरोलिना पे अपने Farmhouse वाले घर पे। मुझे पता है बहुत सारे नए लोग इस चैनल से जुड़े हैं तो उन्हें मैं थोड़ा अपने बारे में बता दूं। मेरा नाम है शंटी, वैसे मैं दिल्ली का रहने वाला हूँ। कुछ सालों से यहाँ पे America में रहता हूँ और दो साल पहले मैंने यहाँ पे अपना ये घर खरीदा था Farmhouse वाला। पहले ये ऐसा नहीं था, मैंने उसकी पूरी वीडियो बनाई हुई है किस तरीके से था, फिर मैंने इसको बनवाया है। अभी भी अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसमें टाइम लगेगा ठीक होने पे। और यहाँ खड़ी हुई है अपनी बसंती चलता फिरता घर, और वो मेरी एक दूसरी कार है प्रियस, वो काफ़ी टाइम से नहीं चलाई, उसकी कुछ बैटरी में इश्यू है, उसको भी ठीक करना है, तो टाइम नहीं मिलता। मैं आप लोगों को पता है हमेशा ट्रैवल ही करता रहता हूँ। तो यहाँ पे जो आप लोग ज़मीन देख रहे हैं ना सामने, यहाँ पे मैंने जब दो साल पहले घर लिया था ना, तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे फलों के पेड़ लगाए थे। तो भैया उसमें से है ना बहुत सारे फलों के पेड़ों को हिरण आए। ये देख रहे हो पीछे जंगल टाइप का एरिया है पूरा, वहाँ से हिरण रहते हैं इधर अंदर, तो हिरण आते हैं और भैया उनको जो फलों के जो पेड़ होते हैं ना, उनके जो पत्ते इतने टेस्टी लगते हैं कि वो छोड़ते ही नहीं है। मैंने यहाँ पे दस बारह लगाए थे, उसमें से अभी तीन जो है फलों के पेड़ बचे हुए हैं बस यहाँ पर। यहाँ पे ना आज सुबह सुबह मैंने अपनी वैन के अंदर ट्रांसमिशन ऑयल चेंज किया है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैं ड्राइव करता हूँ। तो चलो भाई आप लोगों को मुर्गियों से मिलाया जाए। ये खड़ी हुई हैं सारी, आवाज़ें करने लगी हैं आप लोगों को देखते ही, उन्हें पता है कि आप लोग देख रहे हो। हेलो बोल रही हैं सारी, हेलो। इनका खाना देख लूँ। मैंने जाने से पहले जब भी मैं ट्रैवल करता हूँ ना, तो इनका खाना अपने दोस्तों को दे जाता हूँ। देखो अभी भी भरा हुआ है। तो यहाँ पे पीछे ही रहते हैं मेरे दोस्त वहाँ पर, और उनको मैं सारा खाना पीना सब दे जाता हूँ, तो भर देते हैं। वहाँ पे रहते हैं ली, आप लोग ली को जानते हैं। और यहाँ पे मेरी एक फ्रेंड रहती है इस तरफ में। मैंने आप लोगों से नाम पूछे थे, अभी तक मैंने इन लोगों के ना नाम रखे नहीं है, बट जल्दी इन लोगों के नाम रखूँगा। तो अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये अलग-अलग मुर्गियाँ हैं ना कलर की, देख रहे हो, कुछ काली हैं, कुछ लाल हैं, कुछ येलो लग रही हैं, वाइट भी है जो अभी उस तरफ गई हुई है। तो इनके ना मैं एग दिखाता हूँ आप लोगों को। इनका घर बनाया हुआ है, ये भी पूरा प्रॉपर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, करूँगा इसको कंप्लीट। तो ये है भाई इनका घर। और ये यहाँ पे है ना खड़े होके ही सोती हैं, ये बैठती नहीं है नीचे, इनकी आदत होती है खड़े होके, इसीलिए मैंने यहाँ पे तीन डंडे लगा रखे हैं, इसी पे ही रहती हैं। देखते हैं भाई यहाँ पे कितने एग दिए हुए हैं। तो ये देख लो भाई, और ये देखो ये ना अलग-अलग कलर के एग होते हैं। ये देख रहे हो ब्राउन है, डार्क ब्राउन है, रेडिश कलर ही लगा लो इसको, ये थोड़ा लाइट ब्राउन है और ये वाइट है। तो ये जो येलो वाली जो मुर्गी देख रहे हो ना, ये वाला कलर देती है लाइट ब्राउन, और ये जो काली वाली और वो थोड़ी लाल दिख रही है ना उधर, उसको रेड हॉर्न बोलते हैं, वो ये डार्क ब्राउन देती है। और वाइट वाली मुर्गी वाइट अंडा देती है। अब चलते हैं, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मैंने अपने फार्म में क्या-क्या चीज़ें उगाई हुई हैं और पहले कौन-कौन से पेड़ उगाए थे, और फिर उसके बाद हम लोग ड्राइव करके जाएंगे पेड़ खरीदने के लिए।
तो यहाँ पे मैं आप लोग को दिखाता हूँ। ये देखो, ये जो मैंने अभी अभी खोदा था मतलब जब मैं ट्रैवल पे जा रहा था ना यूरोप में, उससे पहले वहाँ पे मैंने वो लगाया हुआ है इलोन मस्क का है ना स्टार लिंक इंटरनेट तो वो लगाने के लिए कि ये यहाँ से जो ये वायर जा रही है ना, ये वायर मैं इसमें दबाऊँगा। तो मेरे को दबानी थी उस टाइम टाइम नहीं मिला, बट ये मैंने खोद दिया था, वहाँ पे लगाऊँगा, वहाँ से ना नेटवर्क बहुत सही मिल रहा है, क्योंकि ये जो एरिया है ना, यहाँ पे गवर्नमेंट का कोई भी सप्लाई नहीं आती है, ना पानी आता है। पानी के लिए भी मैंने अपना ये यहाँ पे बनाया हुआ है, ये जो बिल्डिंग देख रहे हो, इसके अंदर पानी का टैंक लगाया हुआ है जो ज़मीन में से, यहाँ पे ज़मीन में बहुत अच्छा पानी है, मतलब दो तीन फुट खोदोगे तो पानी आ जाता है। और यहाँ पे है ना दूसरी चीज़, कोई भी इंटरनेट नहीं है, कोई केबल नहीं है, तो इसीलिए स्टार लिंक जो है बेस्ट है। इससे पहले मैं दूसरा इंटरनेट यूज़ करता था। और ये यहाँ पे देख रहे हो, अभी यहाँ पे मैंने उगाया है गार्लिक, ये जो देख रहे हो, और ये यहाँ पे उगाए हुए हैं प्याज। तो अभी मैंने ट्रैवल जाने से पहले ना मैंने यहाँ पे पूरा खोदा था इसको, और खोदने के बाद मैं यहाँ पे ये सीड्स डाल के चला गया था। मतलब गार्लिक के है ना एक एक क्लो होती है ना, वो डाल दो तो इससे मतलब गार्लिक उग जाता है। एक उसकी क्लो डालोगे तो एक गार्लिक का गुच्छा उगता है। मैंने पहले भी उगाया हुआ था, पिछले साल का है ना ये रखा हुआ, पिछले साल जब मैंने उगाया था ना तो ये दो रह गए थे, मैंने ये निकाले नहीं थे, तो ये यहाँ पे लगाया था। और ये जो आप पेड़ देख रहे हो ना, ये है फिग का पेड़। तो जैसे ही सर्दियाँ आती है ना तो सब पत्ते वत्ते झड़ जाते हैं, इस तरीके से हो जाता है। बट ये देखो अब स्प्रिंग का सीज़न आ गया ना, तो अब आने लग गई हैं। और ये भी ना डियर आके खा जाते हैं भाई, ये देखो ये जो टूटा हुआ है ना, ये सब डियर खाते हैं। और ये देखो डियर के पैरों के निशान यहाँ पे, ये देख रहे हो, ये सब जगह पे, ये देखो ये रहा, तो यहाँ खड़े होके खाते हैं। और भी इनके पैरों के निशान दिखाता हूँ मैं आप लोगों को, अभी कल मैंने देखे थे। ये देखो भाई, ये देखो कितने सारे पैरों के निशान हैं डियर के, ये देख रहे हो, ये देखो इतने डियर्स आते हैं यहाँ पर। अभी कुछ दिन पहले यहाँ पे आए हुए थे डियर, तो मैं उनकी वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा था, तो तीन थे। वैसे यहाँ पे ना कम से कम बारह तेरह डियर्स हैं जो इधर अंदर की तरफ में रहते हैं। अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि मैंने कौन-कौन से पेड़ उगाए हुए थे। तो ये जो है ना, ये वाली एक रो मैंने बनाई थी, ये देखो यहाँ पे ना मैंने सब ब्लैकबेरी के पेड़ लगाए थे भैया। ये देखो अभी ये थोड़ा सा छोटा है, इतने इतने बड़े हो रखे थे। बट अभी पिछले साल मिस्टर अमित आए थे दुबई से, और भैया उनको मैंने ना घास काटने वाला दिया, तो उन्होंने अंधेरे में ना मेरी सारी यहाँ पे ब्लैकबेरी थी और इधर ब्लूबेरी थी, ये वाली रो में उन्होंने सब काट दिया है। तो देख लो एक साल में सिर्फ इतनी बड़ी हुई है। कोई नहीं, अभी मैं दूसरे बड़े-बड़े पेड़ ला के यहाँ पे लगाने की सोच रहा हूँ।
अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ मेरा जो सबसे फेवरेट जो ट्री है यहाँ पर, वो है भैया ये, और ये फ्रूट देने लग गया है। इस पर उगते हैं बब्बू गोशे। तो अभी पिछले साल पाँच बब्बू गोशे उगे थे, बट इस साल मुझे लग रहा है कम से कम पच्चीस तीस उगेंगे। तो ये देख लो, ये नीचे तक है ना, यहाँ तक डियर्स आते हैं और यहाँ तक है ना सारा भैया खा के चले गए वो जो पत्ते वगैरह होते हैं, तो नीचे तो उगने ही नहीं देते। ये देख लो, ये यहाँ पे उन्होंने सब तोड़ रखा है, छोड़ते ही नहीं है, मतलब इससे नीचे तो ये उगने ही नहीं देंगे किसी भी तरीके से डियर्स। तो अभी मैं प्रोटेक्ट करूँगा कि डियर खाएँ ना। ये भी बब्बू गोशे का है, बट पिछले साल इस पर है ना बब्बू गोशे नहीं आए थे, होप्स हो कि इस साल आए तो देखेंगे भाई। और फिर ये वाली जो लाइन थी ना पूरी आगे तक रोड तक, मैंने अलग अलग तरीके के फलों के पेड़ लगाए थे, जैसे सेब के हो गए हैं। ये जो आप लोग सामने देख रहे हो ना, ये है पीच का, तो ये भी मैंने दो लगाए थे। हमेशा मैं दो लगाता हूँ क्योंकि ये है ना क्या होता है कि अगर दो पेड़ नहीं लगाओगे ना तो पोलिनेट नहीं होगा और फ्रूट नहीं देंगे, तो इस वजह से दो पेड़ लगाओगे तो वो फ्रूट देने लगता है भैया। तो ये यहाँ पे देखो एक पेड़ था, वो भी ख़त्म हो गया, उन्होंने छोड़ा ही नहीं। फिर उसके बाद यहाँ पे भी एक पेड़ था, ये देख रहे हो जो गोल गोल हो रखे हैं, यहाँ पे भी उन्होंने छोड़ा नहीं भैया। ऐसे ही अलग अलग हैं। ये लगाया हुआ है मैंने इलोन मस्क का इंटरनेट, तो ये होती है भाई डिवाइस, और ये डिवाइस मैंने ली थी कुछ साढ़े छः सौ डॉलर की। उसके बाद अभी हर महीने 130 डॉलर के करीब मैं देता हूँ इसके। ये जो लाइन बता रहा था ना, ये सब ट्री की थी। इसके साथ में मैंने एक और लाइन, ये वाली जो लाइन बनाई थी ना, ये मैंने बनाई थी कि सारे मैं लगाऊंगा अंगूरों की बेल। तो ये देख लो भाई, कुछ छोड़ते ही नहीं है डियर, इतना दिमाग ख़राब कर रखा है, मैं क्या बताऊं। मुझे लगता था शायद अंगूर की बेल नहीं खाएंगे, तो ये देखो ये रहे। जब मैं ख़रीद के लेके आता हूँ ना तो इस तरीके से उनके ऊपर फ़ोटो बनी हुई होती हैं। लाल वाले अंगूर के लगाई हुई थी मैंने बेल, और ये देख लो भैया, ये मैंने काले वालों की लगाई हुई थी। ऐसे ही अलग अलग थे बट सारे खा गए। मैंने सोचा है कि मैं जाता हूँ और काफ़ी सारे पेड़ लेके आता हूँ और लगा देता हूँ। उसके बाद है ना उनको मैं प्रोटेक्ट करने के लिए जाली लगाऊंगा चारों तरफ कि डियर्स है ना बिल्कुल खा ना पाएँ, क्योंकि पिछले साल भी है ना मेरे को लगा लो कि कम से कम नहीं तो मैं लाया था शायद 300 डॉलर के मैं ट्री यहाँ पे ला के लगाए थे, सारे के सारे ख़राब हो गए हैं। तो इस बार मैं जो कि अच्छी तरीके से उनकी टेक केयर करूँगा। मेरी गलती थी कि मैंने जाली नहीं लगाई, क्योंकि भैया वो तो जानवर है, उनके लिए कोई बाउंड्री थोड़ी ना है। अब चलते हैं मार्केट में पेड़ खरीदने के लिए। और ये जितने भी मैं पेड़ लगा रहा हूँ ना, तो मान लो कि ये तीन से चार साल में अच्छा खासा फ्रूट देने लगते हैं, क्योंकि मैं ना बिल्कुल बेबी नहीं लेके आ रहा हूँ, मैं थोड़े से मतलब लाऊंगा, अगर बेबी लूँगा ना तो दो तीन डॉलर में मिल जाएंगे, बट मैं बड़े बड़े लाऊंगा जो कि बीस पच्चीस तीस डॉलर के होते हैं। तो चलते हैं मार्केट में, देखते हैं जो भी सबसे बड़े वाले जो ट्री होंगे ना वो लेके आते हैं और लगाते हैं।
तो ये मैं पहुंच गया हूँ दुकान पे ट्री लेने के लिए। तो यहाँ पे रखे हुए हैं इन्होंने, ये यहाँ पे कुछ फ्लावर ट्रीज़ हैं, ये भी फ्लावर हैं इधर पीछे रखे हुए हैं। और ये जो आप लोग देख रहे हो ना, ये सब फ्रूट ट्री हैं। तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ये देखो ये पीच का है, ये पीच बनाया हुआ है ना इसके ऊपर।
तो ये कहीं फार्म में उगाते हैं, फिर इस तरीके से बेचते हैं। तो ये मैं लगाऊंगा तो कम से कम तीन चार साल लगेंगे फ्रूट आने पे। ये एप्पल गाला है, तो ये देख लो, ये पीकन है। यहाँ पे America के अंदर है ना वॉलनट बहुत ही कम लोग खाते हैं, पीकन खाते हैं। जो लगता है आपको देखने में बिल्कुल लगेगा कि वॉलनट है, बट इसका जो टेस्ट है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, बहुत गर्म होता है। तो ये मैं बहुत ज़्यादा खाता हूँ, इसको गर्म करता हूँ और उस पर नमक वगैरह लगा के हल्का सा बटर लगा के कभी आप लोगों को दिखाऊंगा मैं। तो ये भाई मैं सोच रहा हूँ कि एक किसका ले लेता हूँ। ये देखो कितना लंबा है ये, कम से कम अभी ये पंद्रह फुट का है। देख लो अभी मैंने सारे ट्री रख दिए हैं, तो पूरी वैन ट्री से भर गई है, ऊपर तक लगे हुए हैं। चलो भाई अब निकलते हैं, ट्री लेके अब लगाएंगे। तो अभी मैंने यहाँ रख दिए हैं पेड़, अब लगाना चालू करते हैं। तो पहले आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पे एप्रीकोट का पेड़ है और ये हो गया है पीकन का, और यहाँ पर है ग्रीन एप्पल। ये जो आप लोग देख रहे हो सामने, इसके ऊपर सबके ऊपर लिखा हुआ है। ये है पीच का और ये है येलो एप्पल, ये प्लम है, ये शायद आपको मैंने दिखाया नहीं था पहले। और ये हो गया है एप्पल गाला और ये है वेपिन विलो।
तो यहाँ पे अभी अपना लोन मोवर छोटा सा ट्रैक्टर, इसके ऊपर ये पेड़ रख के मैं वहाँ लेके जाऊँगा लगाने के लिए। और यहाँ पे नॉर्थ कैरोलिना में क्या होता है, ठंड भी बहुत ज़्यादा होती है और उसके साथ में गर्मी भी बहुत दबा के पड़ती है। तो अभी इस साल है ना यहाँ पे जो मेरे वाला एरिया ना, यहाँ पे स्नोफॉल नहीं हुई, मैं हैरान हूँ, नहीं तो हर साल है ना यहाँ पे स्नोफॉल हो जाती है भैया। आपने एक वीडियो देखी होगी कुछ दो साल पहले की, जब मैंने लिया था तब भी स्नोफॉल हुई थी। ना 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 ना। यहाँ की जो मिट्टी है ना वो भी बहुत अच्छी है। तो ये देख लो इस तरीके से इन्होंने कई तो बकेट्स में रखे हुए हैं, कुछ इस तरीके से प्लास्टिक और फिर कपड़े का इन्होंने लगाया हुआ है इसके चारों तरफ में। आज मैं ये चीज़ें उगा रहा हूँ और ये आने वाले तीन चार साल बाद जब फ्रूट देंगी ना तब मेरे को मज़ा आएगा। तो चलिए आज हमारा सबसे पहले ट्री एप्पल ट्री ग्रीन वाला लग गया है। तो इसे लगाने में देखो मेहनत तो लगती है, बट है ना एक ये मेडिटेशन के जैसे है। अगर आप लोगों ने कभी पेड़ वगैरह लगाए हैं ना तो आप लोगों को समझ आएगा मैं क्या बात कर रहा हूँ। और मैं तो जैसे दिल्ली में पैदा हुआ था, वहाँ पे तो अपॉर्चुनिटी थी नहीं इस तरीके की चीज़ें करने की, यहाँ पर मुझे मिली हैं तो मैं बहुत इंजॉय करता हूँ इस चीज़ को।
लो भाई, यहाँ पे फिर दोबारा मुर्गियाँ आ गई हैं आप लोगों को हेलो करने के लिए। मैं यहाँ काम कर रहा हूँ तो इनको लगा मैं कुछ खोद रहा हूँ, यहाँ से निकलेंगे, जैसे वर्म्स वगैरह होते हैं ना, इनके फेवरेट होते हैं। देखो कैसे आगे सारी खड़ी हो गई हैं। भाई ये वाइट वाली है ना, ये सबसे ज़्यादा बदमाश है यहाँ की। मतलब ये जितनी भी मुर्गियाँ हैं ना, इन सब की बॉस है ये यहाँ पे। मतलब मैं तो इसको डॉन बोलता हूँ, ये डॉन है। ओके गो। भाई अभी लाइन से लगा दिए हैं सारे ट्री, सिर्फ दो ट्री बचे हैं, बस इनको भी लगाते हैं फटाफट। तो अभी है ना मेरे यहाँ पे नेबर के डॉग्स आ गए हैं, इधर रहते हैं, इधर पीछे उधर से आ जाते हैं रोज़। पता नहीं इनका नाम क्या है, बट ये रोज़ आ जाते हैं। ये इसकी माँ है भाई, ये वाली, ये इसका बच्चा है। ये है भाई विपिन विलो, कुछ इस तरीके से दिखता है। एक पिक्चर आप लोग को दिखाता हूँ तो आप लोग को समझ आएगा कितना सुंदर लगता है ये पेड़। तो ये पेड़ जो है ना सबसे ज़्यादा इसे पानी रिक्वायर्ड होता है, तो हमेशा पानी के पास ही लगाते हैं। देखो यहाँ पे भी दिखाया हुआ है, ब्रिज के पास में पानी है और वहाँ लगा हुआ है, पानी में ही सर्वाइव करता है ये। तो ये बेस्ट प्लेस है। और ये मैं थोड़ा पीछे से आप लोग को दिखा देता हूँ। ये जो लैंड है ना, इतने वाला जो एरिया है ये इधर है ना, जब भी बारिश होती है थोड़ी लो लैंड है, यहाँ पे इतने एरिया के अंदर पानी भर जाता है। भाई ये डॉगी मेरे को काम ही नहीं करने दे रहा, काम करने दे, काम करने दे। You happy? इसका पता नहीं मालिक पता नहीं शायद चला जाता है इनको बाहर छोड़ के। वो यहाँ से बहुत दूर काम करता है बंदा, मेरे से मिला था, वो कह रहा था उसके बाद दो ऐसे बच्चे हैं, तो कह रहा था अगर मेरे को चाहिए, तो मैंने इसको बोला नहीं यार अभी तो फ़िलहाल नहीं चाहिए, और मेरे को इतना बड़ा डॉगी नहीं चाहिए, बहुत बड़ा हो जाएगा। पहले मिट्टी डाल देता हूँ, फिर वो साइड में एक डंडा डाल दूंगा इसके। पिन विलो, इसकी खास बात पता है क्या है, जैसे अभी एक दो साल बाद है ना मैं आऊँगा, ये यहाँ से इसकी लिम्ब तोड़ी और जहाँ पे भी लगाऊंगा ना तो इसी तरीके से बहुत जल्दी उगते हैं, ये बहुत जल्दी बड़े होते हैं। भाई मैंने अभी लगाया, क्यों खोद रहे हो इसको? <laughs> दोनों माँ बेटा, माँ बेटी हैं, सॉरी माँ बेटी यहाँ पे मेरा काम ख़राब कर रही हैं। अरे भाई मैंने अभी अभी लगाया है, छोड़ दे इसको, हट जा, काम करने दो भाई, जाओ। लगता है इनके मालिक ने तभी घर से भगा रखा है, इन्हें गदर मचा रखा होगा घर पे।
तो फाइनली मैंने सारे पेड़ लगा दिए हैं और इन्हें लगाने में कम से कम लगा लो टोटल ढाई घंटे लगे हैं। मैंने पूरा आप लोगों को दिखाया नहीं, मुझे लगा बोर हो जाओगे। लो भाई यहाँ पे आ गया है ये जो है ना मिस्टर ली का मुर्गा है, <laughs> ये देख रहे हो, ये पूरी सब मुर्गियाँ हैं, उधर सिर्फ एक ही मुर्गा है, ये रहा, ये जा रहा। हेलो बड़ी, कम here. मैंने उसको बुलाया, मेरी मुर्गी भाग के आ गई है। यहाँ पे मैंने एक बास्केट बनाई हुई है जिसके अंदर मैं एग्स कलेक्ट करता हूँ। ये एक्चुअली आइसक्रीम का बकेट है, तो मैंने इसके अंदर एक छोटा सा टॉवल रख दिया और फिर इसमें एग रखता हूँ ना तो आराम से उठा के मैं ला पाता हूँ। अभी देखो हाथ पे पूरी है ना मिट्टी लग गई है काम करके। भाई एग देखते हैं और भी मुर्गियों ने दिए हैं क्या, बस यही थे। एक और मुर्गी बैठी हुई है।
Can I get some eggs? Thank you. <laughs> ओह, कभी कभार तो ये ना गुस्से में आ जाती है, बट अभी नहीं आई। ओहो, इनके एग के ऊपर बैठी हुई है, सबके ऊपर। कितने हो गए भैया? चार चार, आठ और एक नौ। देखते हैं और भी है क्या। अभी तो मुझे नौ ही एग मिले हैं और शायद ये बैठी हुई है तो इसको पूरा हटाऊंगा नहीं मैं। तो ये आगे भैया अपने नाइन एग्स। भाई कभी कभार तो ये मुर्गी इतना गुस्से में होती है कि अगर मैंने हाथ किया ना तो मेरे हाथ पे अपनी चोंच मारती है। तो अभी नाइन एग्स मिले हैं, मेरे को लगता है ये एक और एग देगी तो टेन हो जाएंगे। टेन मुर्गी हैं, डेली के टेन एग मेरे को मिल जाते हैं। जब मैं नहीं होता तो मेरे दोस्त वगैरह ले लेते हैं यहाँ पर। और ये यहाँ पे ना और भी बहुत सारे मेरे को प्लांट लगाने हैं, जो कि मैं सोचा हूँ इसी महीने के एंड तक मैं धीरे धीरे लगाऊंगा। जब भी लगाऊंगा, अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई है ना तो वो भी दिखाता हूँ कौन से प्लांट लेके आ रहा हूँ और कैसे मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। इस वीडियो में इतना था, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है लाइक करना मत भूलो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। फिर जल्द मिलते हैं।